हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Vivek और आज की पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं Education Loan और admission के बारे में। तो अगर आप admission करवाना चाह रहे हैं किसी कॉलेज में या फिर मॉपअप राउंड की बात करेंगे या फिर कभी भी आप admission कर रहे हैं तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, आप लोगों को कौन कौन से documents लगेंगे, कैसे आपका admission जो है आसानी से डन होगा, ऑनलाइन कैसे होगा, ऑफलाइन कैसे होगा। और आपको सेकंड में बताऊंगा Education Loan, उसके इंटरेस्ट के बारे में, मार्जिन के बारे में, पहले कैसे आप लगा सकते हैं education loan before admission, after admission, किन किन documents का सहारा लगेगा और किस तरीके से आपको बड़ी आसानी से Education Loan जो है लग जाएगी। आज की वीडियो में काफ़ी इन्फॉर्मेशन है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें तो आपको काफ़ी कुछ समझ में और जानने को ज़रूर मिलेगा। मेरा नाम है Vivek और मैं ऐसे ही वीडियोस बनाता रहता हूँ, तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल कीजिए सब्सक्राइब। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले बात कर ले, अगर आप admission लेना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ आप लोगों को जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो है आप लोगों का कि आपको पहले आई साइट जो है, आईज़, इसका जो है आपको एक टेस्ट करवाना पड़ता है। तो आप टेस्ट ज़रूर कराएंगे, इसमें कलर ब्लाइंडनेस टेस्ट रहता है और नॉर्मल टेस्ट रहता है। सेकंड आप लोगों को लगेगा जनरल फिजिशियन से आप टेस्ट कराएंगे कोई टेम्परेचर समथिंग का, और जो है आपको आप ब्लड प्रेशर का टेस्ट लगता है, तो उसको आप मप्पा पे ही आपको जो है उसमें लिखना पड़ता है। सेकंड आप लोगों को लगेगा Anti-ragging form, जो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग उस फॉर्म को जाकर भरें। आपको वीडियो में बताया कैसे आपको करना है। उसमें आप लोगों को एक चीज़ में प्रॉब्लम होगी, S G code of the college. S G code आप लोग कॉलेज के बारे में सर्च करेंगे, जैसे कि आपका कॉलेज का name S G code automatically internet में मिल जाता है। उस कोड को आप लिखेंगे, जैसे 126, 136, इसको आप लिखते ही ऑटोमेटिकली आपका जो काम है वो आपका डन हो जाएगा पर्टिकुलरली ओवर द इंटरनेट. आपको Anti-ragging form भी डाउनलोड करना है। सेकंड थर्ड चीज़ आप लोगों को लगती है, आप लोग admission अगर ऑफलाइन कर रहे हैं तो आप लोग को डिमांड ड्राफ्ट में जमा करना पड़ता है, तो इसे कहते हैं डीडी। और आपको जो सेकंड है, अगर आप ऑनलाइन पे कर रहे हैं तो आप नेट बैंकिंग में पे करेंगे। ये सारे documents आप ओवर द इंटरनेट सेंड, सेंड करेंगे। सब थर्ड चीज़ आप लोगों को लगती है कि admission फॉर्म निकल के आता है, शायद वो ऑनलाइन हो या फिर वो ऑफलाइन हो, आप उसमें फिल करके सारे डिटेल्स को भरते हैं। इस ज़रा में आपको ध्यान रखना है कि आपका 10 का मार्क्स और जो 12 का मार्क्स आप भरते हैं उसमें आप पूरा का पूरा सही डिटेल्स देंगे, क्योंकि इसका जो है रिकॉर्ड कॉलेज के पास रह जाता है। फोर्थ, आप लोगों को यहाँ पर इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जब आप इस चीज़ को भर के वापस से कॉलेज में admission लेते हैं तो कॉलेज आपको कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस कहती है, जैसे कि library fees, reconstruction fees and all that. तो ये बहुत ही कॉमन है, कॉलेज इस चीज़ को चार्ज करती है अपने पॉकेट भरने के लिए। फोर्थ, आप लोगों को एक और चीज़ ध्यान, अगर आप ऑफलाइन करें तो काफ़ी सुविधा है, लाइक आप कर सकते हैं, ऑनलाइन भी आप जो है घर बैठे कर सकते हैं। कॉलेजेस को आपको कॉन्टैक्ट करना है। आप लोगों का जो 5000 रुपीज़ अगर आप WBJEE वाले हैं तो 5000 रुपीज़ जो है आपको कट करके जो है पेमेंट करनी है पूरे admission प्रोसेस के फ़ीस से। Admission प्रोसेस का जो फ़ी है वेबसाइट पे अपडेटेड रहता है, फिर भी आप एक बार वेरिफिकेशन के लिए कॉलेज को कॉल करेंगे और कॉल करके क्या अभी करंट फ़ीस है उसको जानकारी लेने के बाद ही आप डिमांड ड्राफ्ट बनाएंगे, क्योंकि 200-300 रुपये का डिमांड ड्राफ्ट होता है, वेस्ट हो जाने से आप लोगों को जो है लॉस देखने को मिल सकता है।
कॉलेजेस में आप लोग पेमेंट डिमांड ड्राफ्ट और नेट बैंकिंग से कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कॉलेजेस में तो चेकबुक से भी पेमेंट हो जाता है। तो इस तरीके से जो है आप लोग का admission जो है डन हो जाएगा। आप लोग फॉर एग्जांपल Education Loan के बारे में सोच रहे हैं तो इन सिचुएशन में आपको क्या करना है? इन सिचुएशन में आपको अलॉटमेंट लेटर जो होता है, आपको जो कॉलेज अलॉट हुई है वो भी आपको सेंड करना था उस समय। तो अलॉटमेंट लेटर को जो है आपको एज अ कॉपी रख के कॉलेज में विजिट करना है, कहना है कि मुझे फिक्स करना है ये सीट। आप लोग क्या सर मुझे बोनाफाइड सर्टिफिकेट दे सकते हैं? बोनाफाइड की स्पेलिंग होती है B O N I B O N A F I D E. आप इसे एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट अगर कॉलेज से मांग लेते हैं तो आप लोग जो है बोनाफाइड सर्टिफिकेट को सबमिट करेंगे बैंक में तो आसानी से आपको Education Loan काफ़ी जल्दी मिल जाएगा। कि आप जैसे ही Education Loan के लिए अप्लाई करना चाहते तो पहले ही, तो आपको पहले ही बोनाफाइड निकालना पड़ता है, उसको बाद आपको बैंक में जाकर बताना पड़ता है। उसके पहले आप लोगों को यहाँ पर एक फॉर्म को फिल करना पड़ता है जिसका नाम है विद्या लक्ष्मी पोर्टल फॉर्म। इस फॉर्म को फिल करना मैंने एक यूट्यूब वीडियो पर समझाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, या फिर आप इंटरनेट पे सर्च कीजिएगा how to fill the Vidya Lakshmi portal form, मेरी वीडियो आपको दो तीन नंबर में मिल जाएगी। तो इस फॉर्म को भी आप फिल करना सीखें और इस फॉर्म को फिल करने के बाद आप लोग जिसी भी नियर बाय बैंक है उसमें पहले बात कर लें, पहले आप बात कर लें कि सर आपका क्या इंटरेस्ट है, क्या इंटरेस्ट नहीं है, कितना ज़्यादा इंटरेस्ट है आपका इस चीज़ के बारे में। अगर आप बैंक लोन लेना चाहते हैं तो इन इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना। सबसे पहले कितनी इंटरेस्ट है बैंक की, क्या कम है या ज़्यादा है। नॉर्मली मेरी बैंक की इंटरेस्ट है नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट, पर बहुत सारे एस बी आई लोन्स में वो सेवन पॉइंट फाइव परसेंट होता है। जैसे मैंने रिसर्च नहीं किया था, अगर आप रिसर्च करते हैं तो आपके काम आएगा। सेकंड, आपको मार्जिन के बारे में देना है। What is margin? अगर मेरे बैंक में नियम था कि फोर लाख रुपीज़ तक का मार्जिन नहीं लगता है। मार्जिन का मतलब होता है कि जैसे मेरी जो फीस है उसमें कुछ परसेंट मुझे भी देना पड़ता है और कुछ परसेंट बैंक देती है। पर इस सिचुएशन में जैसे कि मेरा मार्जिन नहीं है तो पूरा का पूरा जो पैसा है वो मेरा बैंक दे देता है, मुझे कुछ भी रुपए देना नहीं पड़ता। थर्ड चीज़, जब आप Education Loan के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको एसेसरीज की भी अप्लीकेशन करनी है अगर आपको चाहिए तो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको Laptop चाहिए तो आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का Laptop अमाउंट रखें या फिफ्टी फाइव थाउजेंड, जितना भी आपका हो, जिससे जो है मार्जिन अमाउंट तक जो है टच ना करे, फोर लाख से नीचे रहे। मार्जिन अमाउंट जब तक टच नहीं करेगा तब तक आपको अपने पॉकेट से कुछ नहीं देना। जैसे फिफ्टी थाउजेंड मैंने Laptop पे लिखा था, पर मेरे Laptop का प्राइस है फिफ्टी फाइव थाउजेंड, तो जो है यहाँ पर मुझे बैंक में जाना पड़ा और बैंक में ज-, मैंने बैंक में से अप्लाई करने के बाद मैं जी गया इसको लेकर इस Laptop को ख़रीदने एक बै-, शॉप पे। शॉप पे मैंने बोला एक कोटेशन चाहिए, मैंने five hundred rupees as a submission amount दिया, कोटेशन साइन करवाई और जाकर जो है बैंक में सबमिट किया। और बैंक से जो है कुछ हफ्तों के बाद मैंने फिर ऑटोमेटिकली नेट बैंकिंग हो गई उस कॉलेज, उस दुकान पे, और ये Laptop जो है मुझे मिल गया फाइव थाउजेंड, मेरे को मार्जिन देनी पड़ी। थर्ड में आप लोग हॉस्टल फीस चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि गारंटर लगता है लोन के लिए। कोई गारंटर नहीं लगता लोन के लिए जब अगर मार्जिन अमाउंट से कम हो तो। एक अमाउंट होता है जिसके बाद गारंटर लगता है। तो अगर Education Loan है वेस्ट बंगाल के कॉलेजेस में तो मेरे ख्याल से गारंटर नहीं लगता।
सेकंड, आप लोगों को कोलैटरल लगता है। What is collateral? अगर किसी सिचुएशन में आप पेमेंट नहीं कर पाते तो जो है आपका वो वाला आदमी पेमेंट करेगा। मैक्सिमम सिचुएशन में ये पेरेंट ही होता है। तो मेरे पिताजी जो है मेरे कोलैटरल हैं। अगर फॉर एग्जांपल मैं पेमेंट नहीं कर पाता किसी सिचुएशन में तो मेरे पिताजी पे फोर्स किया जाएगा फॉर पेमेंट्स। यहाँ पर जो है सेकंड आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखनी है, जैसे कि कोलैटरल तो हो गया कि गार्जियन होता है या फिर माता हो, माता जी होती हैं, कोई भी एक जो होता है कोलैटरल बनता है आपका, जिससे जो है आप लोग को आसानी से हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है Education Loan में कोलैटरल का इस्तेमाल किया जाता है। और आप लोगों को फोर्थ चीज़ आपको देखनी है कि आप लोग के पास एक इंश्योरेंस भी हो, जिससे जो है आप लोग अगर फॉर एग्जांपल आपका इंश्योरेंस का एक अमाउंट कटता है, उससे आपका जो है जो है आप अगर किसी सिचुएशन में ना पेमेंट कर पाएँ, जैसे जो मैं आपको मतलब भगवान का दुआ रहा, तो फॉर एग्जांपल आपका जो है किसी सिचुएशन में मैनेज कर दिया जाएगा। मेरी बात अगर आप समझ रहे हैं तो समझ गए होंगे। इसके बाद जो है फॉर एग्जांपल इसकी ये सब सब खत्म हो गया मेरे ख्याल से, अब तो सारा सिचुएशन जो है यहाँ पर डन हो गया है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं जैसे कि आपको जो है पेमेंट कहाँ मिलता है। पेमेंट आपकी जो भी पेमेंट होगी कॉलेज की, मतलब बैंक की, वो सारे पेमेंट आपके जो है कॉलेज के बुक्स पे जाएंगे। मतलब आपको एक भी रुपये हाथ में देखने को नहीं मिलेगा। आपको जब पेमेंट करवाना होगा, जैसे कि आपको फ़ीस की पेमेंट करवानी पड़ेगी, तो फ़ीस का जो रिलीज़ डेट आएगा, रिलीज़ डेट में जो है आप लोगों को एक लेटर लिखना है कि भाई मेरे कॉलेज में से जो है फ़ीस का रिलीज़ डेट आ गया है, आप मैं बैंक में जमा करता हूँ, ऑटोमेटिकली बैंक जो है पे कर देती है बैंक इसको, कॉलेज को। सिंपली आप लोग जब फॉर एग्जांपल हॉस्टल फ़ीस का डेट आएगा तो हॉस्टल फ़ीस का आप डिटेल्स लिखेंगे तो हॉस्टल वाले को जो है पैसा चले जाएगा। इस तरीके से जो है ऑटोमेटिकली बैंक्स जो है आपके हाथ में एक रुपये आने नहीं देगी, सब जाने देगा। पर इन सिचुएशन में कुछ सिचुएशन में ये पैसे हाथ में आते हैं, जैसे कि हो गया बिहार, बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड या फिर वेस्ट बंगाल क्रेडिट कार्ड अभी वैलिड नहीं हुआ है, मतलब अभी तक मिल नहीं रहा है लोगों को। तो जो है अगर बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड में जो आपका बुक्स का पैसा होता है और जो हॉस्टल का पैसा होता है वो आप लोगों को हाथ में देता है, Laptop का भी पैसा आपके हाथ में देता है, जैसे कि आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर देता है। बट हर जगह नहीं होता, हमारे सिचुएशन में ऐसा नहीं होता, हमें उसका डिटेल्स देना पड़ता है जिसको पेमेंट करनी है, उसको प्रूफ देकर उसमें ऑटोमेटिकली पेमेंट कर दी जाती है। बहुत सारे लोग जब Education Loan अप्लाई करने जाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट लिख देते हैं, पर किसी सिचुएशन में आप उस अमाउंट का इस्तेमाल नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिकली वो आपके खाते से नहीं कटेगी, उसका इंटरेस्ट भी आपको पे नहीं करना पड़ेगा। बट अगर आप लिखते हैं, इसका आप इस्तेमाल करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप इसे ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इस सिचुएशन में आपको मनी भी नहीं मिलेगा। तो आप जितना लिखे हैं उतना ही आपको मिलेगा। आप अगर पैंतीस हज़ार के Laptop लिखे हैं, खरीदे हैं आपने पचास हज़ार के Laptop, तो जो है आपको उसका अमाउंट नहीं मिलेगा। तो मेरे ख्याल से सारी चीज़ें जो है अभी तक क्लियर हो गई होंगी। आप पहले कैसे अप्लाई करेंगे, तो आप अलॉटमेंट लेटर जाने के बाद बोनाफाइड मांगेंगे, बोनाफाइड सबमिट करेंगे बैंक में और बैंक से बोलेंगे कि मुझे वो जो डी डिमांड ड्राफ्ट, बैंक आपको दो तरीके से पेमेंट करने देती है। पहला देती है डिमांड ड्राफ्ट। डिमांड ड्राफ्ट का मतलब होता है कि आप जो है कॉलेज का नाम लिखा रहेगा, कॉलेज में ही पैसा जाएगा और कहूँ खर्च नहीं हो सकता। सेकंड आपको मिलता है बैंक की तरफ से एक नेट बैंकिंग का सिस्टम, जिससे कि ऑटोमेटिकली बैंक सेंड कर देती है कॉलेज को। तो दो तरीका होता है। तो डिमांड ड्राफ्ट अगर आप पहले ले लें और कॉलेज में जाकर admission करें तो डन हो जाएगा। पर इस सारी सिचुएशन में क्या है कि अभी आपको समय लगता है इसको करने में, एक दिन में लोन अप्लाई नहीं होता। मेरा अप्रॉक्सीमेटली थ्री टू फोर वीक्स लग गया था मेरे बैंक के यूजलेस लोगों के वजह से। पर जो है आपको भी कुछ समय लगता है। तो इस समय को अगर आप नहीं करना चाहते तो फर्स्ट वाला जो सेमेस्टर है, जिससे मेरे समय पर उस समय की मेरे माताजी अफोर्ड नहीं कर सकते पिताजी, तो हमने किसी तरह जुगाड़ लिया किसी तरीके से और जो है कर लिया। उसके बाद जो है अब जो है नॉर्मली चल रहा है। अब बहुत बड़े लोगों का सवाल होगा कि क्या Education Loan अच्छी है या बुरी है। बहुत सारी सिचुएशन में Education Loan अच्छी भी है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरी सिचुएशन में अगर मुझे दो सप्ताह पहले नोटिस आता है कि आपको जो है फोर्टी फिफ्टी थाउजेंड का पेमेंट करना है, so I can not afford that. तो सिंपली जो है मेरे लिए Education Loan काफ़ी अच्छा है क्योंकि मेरे माइंड में उतना ज़्यादा इंस्टेंट प्रेशर नहीं क्रिएट करता है। सेकंड, आप लोगों का जो है Education Loan जो है फॉर एग्जांपल किसी नॉर्मल कैंडिडेट के लिए जो इतना ज़्यादा प्रेशर नहीं हैंडल कर सकता उसके लिए, या फिर जो उसके एक्स्ट्रे खर्चे हैं उसे कुछ अच्छी सी पढ़ाई करनी है बट उसका फैमिली असिस्टेंस उसे अफोर्ड नहीं करने देता, तो उस सिचुएशंस के लिए, अभी सिचुएशंस ख़राब हैं तो अच्छे के लिए, और कुछ कुछ के लिए जैसे कि वो पढ़ना नहीं चाहते पर अगर आप उस पर Education Loan का प्रेशर डालते हैं तो जो बच्चा है ऑटोमेटिकली वर्क हार्ड करने लगता है। इस सिचुएशन में भी देखा गया है। पर अगर Education Loan ख़राब है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एक गर्ल कैंडिडेट है, मैं मीन नहीं करना चाहता पर उस पर ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो जाता है, तो उन सिचुएशन में जो है नहीं करना चाहते। जैसे अभी फॉर एग्जांपल मुझे तो पढ़ना ही पड़ेगा, अदरवाइज जो है नौकरी नहीं लगेगी तो कौन देगा पैसा, इस सिचुएशन का भी एक प्रेशर क्रिएट होता है। सेकंड, आप लोगों को थर्ड में आप लोग Education Loan पे उतना भी ज़्यादा खर्च ना लिखें जितना आपको नहीं चाहिए, क्योंकि उस चीज़ को आपको चुकाना भी पड़ेगा एक समय। तो इन सारे सिचुएशन को देखते हुए जो है Education Loan अच्छी भी है बुरी भी है, आपको अपने हिसाब से जज करना है कि आपके सिचुएशन में क्या सपोर्ट करता है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल कीजिए सब्सक्राइब फ्रेंड्स। और आपको अगर Education Loan के रिलेटेड और भी डिटेल चाहिए, जैसे कि क्या इंटरेस्ट पड़ता है क्या नहीं पड़ता है और कौन कौन सी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो हम लोग बाद में बनाएंगे और आप लोगों को पूरी के पूरे प्रोसेस में हेल्प करेंगे। तो आप admission लेना चाहते हैं तो दो तरीके से ले सकते हैं। पहले तो आप admission, admission जो है ले लें, उसके बाद जो है आप लोग जाकर admission करें और मतलब Education Loan अप्लाई करें। और जो है फॉर एग्जांपल आप पहले करना चाहते हैं तो आप, आप जो है पहले आप आ, ये कर लें, उसके बाद आप admission लें। मतलब दोनों सिचुएशन में आप जो है अपने आप को देख सकते हैं। तब तक इस वीडियो को लाइक करें फ्रेंड्स और इस वीडियो को सब्सक्राइब। तो अगर आप वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल कीजिए सब्सक्राइब। तब तक हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कहते हैं आपको अलविदा, बाय।